काले काले कीट ब्रहमर का ब्रहमी उपजाते कलिया भी अठ खिली मिली है कंटक कुल से बे पौधी बे पुष्प शुष्क है अठवा अच्छ से सुभद्रा कुमारी चोहान एक स्वतंत्रता सेनानी स्वाधिनता अंदलोनों में भाग लेने वाली प्रथम महिला इनका हिंदी के प्रसिद्ध कवियों में एक विशेश स्थान है ये राष्ट्रिय कवेत्री के रूप में सम्मानित हैं इन्हें अमरत्व प्रदान करने वाली एतिहासिक कविता है जासी की रानी सिंगासन हिल उठे राज वंशोंने भ्रिकुटी तानी थी बुढे भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी गुमि हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमकुठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी बुन्देले हर बोलों के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वै तो जहां सिवाली रानी थी जन जागरन की मशाल ये कविता आज भी अपनी अलग पहचान रखती है देश भक्ती के साथ साथ इनकी कविताओं में मात्रत्व के निश्चल सहज अनुभव हैं तो दूसरी ओर इनके विद्रोही स्वभव में समाज की बुराईयों रूड़ियों का तीवर विरोध करने का अदम में साहस था परिवार, समाज, देश सेवा और काव्य कितना कुछ समाहित था उस एक अकेले व्यक्तित्व में हर व्यक्तित्व की एक कहानी होती है और उसकी शुरुआत भी सुभद्रा जी का जन्म 16 अगस्त 1904 में इलाबाद के निहालपूर महरले में हुआ था पिता का नाम था ठाकुर रामनात सिंग और मा धेराज कुमरी इनका बड़ा बेटा राम अवतार सिंग, छोटा बेटा राम प्रसाद सिंग और सबसे छोटा बेटा राज बहादुर सिंग इनकी पांच बहने थी तिन सुभद्रा जी इन मेंसे एक थी उस समय का समाज पिछळा हुआ था छोटी उम्र से ही लड़की का घर से निकलना, जूला जूलना, छट पर जाना इस सब की मना ही थी पर राज भादुर सिंग यानी छोटे भाईया अपनी सब बहनों को पढ़ाना चाहते थे उनकी प्रेरणा से ही बहनों में कविताएं लिखने की प्रतिभा अंकुरित हुई ये बात है सन 1913 की सुभद्रा जी तब सिर्फ 9 साल की थी जब इनकी पहली कविता नीम मर्यादा पत्रिका में छपी सुभद्रा कुमरी के नाम से इस तरह से इनके जीवन में कविताएं लिखने और पत्र पत्रिकाओं में छपने की शुरुवात हुई इन्हें दिनों सुभद्रा जी अपनी बहनों के साथ क्रॉस्थवेट गल स्कूल में पढ़ने जाने लगी सुभद्रा जी एक्के पर आते जाते कविताएं लिखती सन 1917 से सुभद्रा जी उसी स्कूल के बोर्डिंग हाउस में रहने लगी वहां महादेवी वर्मा जी भी पढ़ने के लिए आई और दोनों अभिन्स सखियां बन गई सुभद्रा जी की कविताओं में सरल, सहज, लोग जीवन की भाषा महादेवी जी की कविताओं में थी अंतर मुखी रहस्य मैशेली पर मित्रता दोनों कवित्रियों ने अंततक निभाई 20 फरवरी 1919 को इनका विवाह लेखक लक्ष्मन सिंग से हुआ विवाह बिना देहेच के, बिना घुंगट के बहुत साधारन धंग से संपन हुआ था लक्ष्मन सिंग एक स्वतंत्रता सेनानी थे वे मैथली शरण गुप्त की देश भक्ती की रचनाएं पढ़ते और सुनते कॉंग्रेस के कारियों में स्वयम सेवक बन कर हिस्सा लेते थे सुभद्राजी में देश प्रेम जगाने और लेखन में रूची पैदा करने में लक्ष्मन सिंग ने पूरा सहयोग दिया ये समय था आजादी के संघर्ष का राजनीतिक उथल पुथल का उन दिनूं अंग्रेस सरकार भारतियों के दमन के लिए नए नए तरीके अपना रही थी इस सरकार ने सन 1919 में रॉलेट एक्ट बनाया जिसके तहट सरकार किसी भी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए जेल में डाल सकती थी इसके विरोध में जब 13 अपरेल सन 1919 में जलियाँ वाले बाग में सभा हो रही थी तो वहाँ ब्रिटिश अफसर जनरल डायर ने मिहत्थे लोगों पर अंधा धुन्ध गोलिया बरसाई तब सारा देश दहल उठा प्रबल आक्रोश था हर कांतिकारी के हरदय में सुभद्रा जी इस घटना से बहुत आहत हुई इसका दर्द अविवक्त हुआ उनकी जलियाँ वाले बाग में बसंत कविता में यहां कोकिला नहीं काक हैं शोर मचाते काले काले कीट ब्रमर का भ्रम उपचाते कलियाँ भी अध खिली मिली हैं कंटक कुल से विपौधे विपुश्प शुष्क हैं अथ्वजुल से परिमलहीन पराग दाखसा बना पड़ा है यह प्यारा भाग खून से सनना पड़ा है आओ प्रियरितुराज किंतु धीरी से आना यह है शोकस्थान यह है शोकस्थान यह मत शोर मचाना इस अत्याचार के विरुद्ध लोगों में आक्रोश असहयोग आंदोलन के रूप में उभ्रा सन 1920 में गांधी जी के नेतर्त्व में इस आंदोलन के शुरुआत हुई लक्षमर सिंग और सुभद्रा जी ने भी पढ़ाई छोड़ दी दोनों ने देश सेवा का व्रत लिया 1920 में दोनों अखिल भारतिये कांग्रेस कमिटी के सदस्य बन गए सुभद्रा जी स्त्रियों में संगर्ष का संदेश स्वदेशी वस्तुओं को अपनाना परदा छोड़ना छुआ छूट की भावनाओं के भाहिशकार को बढ़ावा दे रही थी इन्ही दिनों माखनलाल चतुरुवेदी ने जबलपुर में कर्मवीर पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया लक्षमर सिंग इसके संपाधन का क्यार्य करते थे तब सुभद्रा जी का भी सहित्यकारों से परिचे होता था और उनके लेखों और रचनाओं को पढ़ने का अफसर सुभद्रा जी को मिलता था दिसम्बर 1921 में सुभद्रा जी और लक्षमर सिंग एहमदाबाद कॉंग्रेस अधिवेशन में गए जहां गांधी जी से सुभद्रा जी का परिचे हुआ साबर मती से जबलपुर पहुँचकर फिर सुभद्रा जी ने कॉंग्रेस के प्रसार प्रचार का कारे समहला लक्षमर सिंग ने अपनी पत्नी का पूरा साथ दिया दोनों साइकिल पर कॉंग्रेस का कारे करते कभी कभी सुभद्रा जी अपने पती के साथ साइकिल पर 14 किलोमीटर की दूरी तै करके भेडा घाट घूमने के लिए जाती शायद वहाँ से ही मिला होगा उन्हें रूड़ियों को तोड़ने वाला चटांग जैसम्मन जिसके अंतस में बहती थी ममता और करुणा की सुकोमल भावधाराएं सन 1922 में जंडा सत्याग रहे जबलपूर में मिनिस्पिल कमिटी से शुरू किया गया ये था जबलपूर का पहला जंडा सत्याग रहे और सुभद्राजी बनी पहली महिला सत्याग रही जबलपूर के बाद जंडा सत्याग रहे शुरू किया गया नाकपूर में असहयोग अश्रम से सत्याग रही जलूस में निकलते और गिरफ्तार कर लिये जाते कॉंग्रेस द्वारा जगह जगह सभाएं की जाती भाशन दिये जाती नाकपूर की विधान सभा का टाउन हॉल सुभद्रा जी का भाशन सुनने के लिए खचाखच भर जाता सुभद्रा जी अपने भाशन के बीच बीच में जोश से भरी कविताएं सुनाती थी जैसे जहांसी की रानी मेरी उम्र रहे होगी बीच साल जब मुझे पहली बार ये कविताव नवी कक्षा की लड़कियों को पढ़ाने का मौका मिला तो उस अवसर पर मेरे दिमाग में ये बात कौन गई कि इससे ज़ादा जबरदस शुरुवात मुझे जीवन में किसी कृति की दिखने वाली नहीं है कोई भूमिका नहीं कोई माल्यारपण नहीं कोई सम्मान नहीं सिंगा सन्हिल उठे राजवन शोने भ्रकुटी तानी थी बूरे भारत में भी आई फिर से नहीं जवानी थी जो कत्य है उसको पूरे आत्म विश्वास के साथ बगार किसी भूमिका के उद्घाटित करने वाली पंक्ति है जो दूसरी पंक्ति का आशर है वो इसकी शुरुवात से प्रगट हो जाता है कि जिस तरीके से ये कविता शुरू होती है और आप इसकी चौथी पंक्ति तक आते आते एकदम डूब जाते हैं एक ऐसी स्थिती में जहां पर आसमान फट गया है और आपको लगता है कि कोई धान देने लाए घटना घट गई है ये आप समूची कविता अगर देखें तो आप पाएंगे कि ये कविता हिंदी के एक बहुत प्रांजल रूप का हमारे सामने एक बढ़ा निराला उधारन रखती है और जहां तक अलंकार शास्त्र की ध्वनी शास्त्र की बिंबों की रचना की बात है या कि अगर आप इसको कहानी की कलास के हिसाब से तौलें तो जो गती का सवाल है इन सभी पैमानों पर ये कविता एक लेखक के रूप में मुझे हमेशा कुछ न कुछ तिखाती रहती है उनकी ये कविता जब्त कर ली गई थी फिर एक बेटी का जन्म जैसे इनका बचपन लोटाया था ये मातरित्व बदलाव लाया इनकी काविधरा में भी मैं बचपन को बुला रही थी पूल उठी बिटिया मेरी नंदन वन सी फूल उठी ये छूटी सी कुटिया मेरी जिसे बच्ची बहुत सुन्दर कविता उनकी है उसका भाव ये है कि एक बच्ची का आना मनो मेरे लिए बच्पन का लोट आना है तो जो बच्पन चला गया उसके लोट आने को एक बच्ची के रूप में अपने आंगन में महसूस कर रही है अब ये लोट आना ये लोट आना एक राष्टी परिप्रेक्ष भी है जो हमारी आदादी चली गई थी जो हमारे आंगन का वो जो स्वाधीनता का एक फलता फूलता पौधा सूख रहा था आपनिवेशिक सामराज के आने से वह अब लोटने वाला है जैसे बच्ची आई है जीवन में परिवार में एक मेरे गएवी बच्पन को वापस लाने का एहसास करा रही है ऐसी मेरे देश के आंगन से जो कुछ चला गया था वह वापस आने की एका कांगशा इस कविता में प्रकट होती है उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सी कविताएं लिखी जो बच्चों के साहित्य की अनमोल धरोहर हैं जैसे कोयल, पानी और धूप, खिलोने वाला, कदंब का पेड, सभा का खेल, अजय की पाठ्चाला इत्यादी कदंब का पेड आज भी पाठ्चर्या का हिस्सा है ये कविता उनकी बालचित वृत्तियों की परक़ का एक उत्कृष्ट नमूना है यह कदम का पीड अगरमा, खूता जमुना तीरे मैं भी इस पर भैट कनया, बनता धीरे धीरे ले देती यदि मुझे बाजुरी, तुम दो पैसे वाली किसी तरह नीचे हो जाते, यह कदम की डाली उन्होंने जितनी सुन्दर कविताइं लिखी, उतन्या ही सुन्दर उन्होंने गद्य साहिते, कथा साहिते लिखा उनके कथा साहिते का बहुत अधिक महतु है, क्योंकि उनके पास एक निश्चित कारिक्रम था, उनके सरोकार बड़े व्यापक थे राश्टिय स्वाधिन्ता संगराम में विसक्री रूप से भाग भी लेती रही और उस भावना को कवीता के माध्यम से बाणी भी देती रही इसके अतिरित इस्त्रियों का अद्धार मैं और उसके साथ साथ दलितों का अद्धार भी उनके एजंडा पर बहुत प्रमुक जगह रखते हैं उनकी तमाम कहानिया इस्त्रियों के दुखदर्ख से प्ररित हैं उनके अपने प्रयासनी जीवन में और उनकी रचनाएं दलितों के बारे में गहरी संवेदनाल सरोकार का परिचा देती हैं सन 1928 में इलहबाद से सुभदरा जी की कविताओं का संग्रह मुकुल प्रकाशित हुआ इसमें हिंदी सहित संभिलन की ओर से इन्हें सेख सरिया पुरसकार दिया गया उस समें ये पुरसकार महिला लेखिकाओं के लिए निश्चित किया गया था इनका काविलेखन आजादी के संघर्ष से जूचते हुए भी निरंतर गतिशील रहा फिर सविनय अवग्या आंदोलन शुरू हुआ गांधी जी की प्रसिद्ध डांडी यात्रा से इधर जबलपुर में लक्षमर सिंग ने एक आम सभा में जनता का आववान किया और गिरफतार किये गए इसी दौरान सुभद्रा जी ने सामाजिक सच्चाईया उभारने वाली कहानिया लिखी कहानी संग्रह का नाम था बिखरे मोती इसे भी हिंदी साहित्य की ओर से सेख सरिया पुरसकार दिया गया उनकी कहानिया पाठक की उंगली पकड़ कर हर द्रिश्य की सहजता का भागीदार बनाते हुए आगे बढ़ती है उनकी कहानियों के एहसास को नए अंदाज में समझा भी गया है उनका तेज इस प्रकार का था कि शायद 2021 में जो पहली महिला आसहयोग करने वाली नेता थी और जेल जाने वाली पहली स्त्री आसहयोग कारे करता वो सुभद्राजी थी तो सक्री स्वाधिन्ता आंदोलन में और सक्री रचनात्मक साहित्य में एक साथ उन्होंने प्रगती किया और ये चीज आज जब स्त्री मुक्ति के आंदोलन दुनिया भर में और खास्तोर से हिंदुस्तान जैसे पिछड़े हुए समाजों में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं तब इस चीज का महत्व और इसकी प्रासंगिक्ता और ज़्यादा हमारे लिए हो जाती है 1932 में अच्छूतो धार की समस्या के निदान के लिए चंदा एकठा करने के लिए गांधी जी पूरे देश के दोरे पर निकल पड़े जबलपूर भी आए सुभद्रा जी ने इसका संदेश घर घर पहुँचाया सन 1936 में ये विधान सभा की सदस्या चुन ली गई थी जिसकी पुष्टी सरदार पटेल ने एक पत्र से की थी जबलपूर में सुभद्रा जी ने व्यक्तिगत सत्या ग्रह किया और उन्हें गिरफतार कर लिया गया जेल में वे अकेली राजनितिक बंदिनी थी उनकी जेल की डायरी में कुछ इस तरह का सच लिखा था आज लालटेन में तेल नहीं है कुछ न लिख सकूंगी मैं जल्दी जल्दी कुछ लिख देना चाहती हूँ क्योंकि लालटेन दम तोड़े दे रही है आज भी करीब करीब कई मानों में उसी प्रकार के परिस्थियां हैं जिन परिस्थियों के संदर्व में शिमा देश बंदरवाई चमान ने अपना संपर्ष किया था कर्दाओं की शिंकला से पता चलता है कि प्रायमों ने प्रतेक मानवी पहले को चुगा है चाहे वो वात्सल्ले का हो करना का हो पारिवारिक संबंधों का हो और सब में वही निश्चल चलता है राश्र को ऐसे ही महान विक्तियों के प्रेड़न की आज हवे शक्ता है 1945 में सुभद्रा जी फिर विधान सभा की सदस्या चुन ली गए समाज के कारियों को पूरा करने में उन्होंने दिन रात एक कर दिया पर नियाती को कुछ और मन्जूर था पंद्रह फरवरी 1948 के दिन नाकपुर में शिक्षा विभाग की सभा में शामिल होने के बाद जबलपुर लोटते हुए मोटर दुरगटना में उनका देहन्त हो गया 1949 में जबलपुर शिहर में नगरपालिका भवन के प्रांगण में उनकी प्रतिमा प्रतिष्ठित की गई तब महादीवी जी ने कहा था नदियों का कोई समारक नहीं होता दीपक की लौको सोने से मर दीजिए इससे क्या होगा हम सुभद्रा के संदेश को दूर दूर तक पहलाएं और आचरण में उनके महत्व को मानें यही असली समारक है उनका लेकन केबल साहित्तिक द्रिष्ठि से उत्करष्ठ है ऐसा नहीं है उसमें जो उनकी सामाजिक चिंताएं है विशेश करके जो महिलाओं के प्रती और उनके अधिकारों के प्रती जो उनकी सजगता है वो आज जो पचास साट सतर वर्ष बाद जो नया चिंतन सामने आ रहा है उसमें से कई चीजों की उन्होंने इसके पहले ही चिंताव्यक्त की थी और उसको उसके लिए जागरती के लिए उन्होंने सोचा था सुभद्राजी जैसी कोई दूसरी लेखिका नहीं है जिन्होंने उस दौर में महिलाओं की करुणा को उनकी प्रीड़ा को उनकी सहरदैता को आवाज दी हो हम जब उन्हें याद करते हैं तो एक पुरा प्रसंग याद आता है इतने वर्षों का कम अवध ही तक वे जिन्दा रहीं लेकिन जितने दिन रहीं उनका काम यश से भरा हुआ है और कभी भुलाया नहीं जा सकता उनकी मृत्यू के बाद हिंदी के दो बड़े कवियों ने जो ट्रिबूट किया है जो श्कदांजरी दिये एक संशर जी ने और दूसरी मुक्तिबोजी ने तो वो दोनों अधुपत है मतलों एक प्रेमों संदरे का कवी उनको उसी ताप से याद करता है और दूसरी तरब प्रतिबधटा वैचारिक कठोता का मुक्तिबोज जैसा कभी उनको उसी तरह से याद करता है सबसे बड़ी प्रिणा तो यही हमको मिलती है क्यों होना का ऐसी सुंदर कवता मिली जो कि जहां से ही कि रानी जो कि राश्ती चेतना का पर्टेख है और जो कि हम सबों को इस ताइम में इस भारत वर्ष में जिसकी सबसे जारा आवश्यक्ता है राश्ती चेतना का हमसले एक रास्तर हैं और अपने डेश के लिए मरने के लिए तयार रहें और भादुरी से जीवन को दीट करें और यही इस ताइम की चेतना है जो कि उन्योंने बहुत ब़ार काम किया उस ताइम में जो कि एक एक पहली इस्तरी होते हुए जो कि वो कव्टा के लाइन में मेरा खाल आई है जहुन राजास्त को और उनको हम हेडल से प्राब रखे सुभध्राजी एक साधारन व्यक्तित्व में संजोए असाधारन गुण साधगी और मम्ता की पहचान एक इमानदार देश भख्त समाच सुधारक कर्म के प्रति अटूट आस्थावान एक उत्कृष्ट कवित्त्री आज जरूरत है हमें सुभध्राजी के पद चिन्हों पर चलने की आजादी के माइने एक बार फिर से समझने की और एक मशाल बन कर देश के वरतमान और भविश्य को आलोकित करने की जाओ रानी याद रखेंगे हम क्रतक्य भारत वासे ये तेरा बगिनान जगाएगा स्वतन्प्रता अविराशी होंगे चुप इतिहास लगे सच्चाई को चाहे भासे भूमत माती विजय मिटा दे गोलों से शाहे जहासे अविए